क्या हाल padhle गैंग? तुम्हारी स्क्रीन पे है cbse topper की साइंस की आंसर शीट। अब सिर्फ और सिर्फ हम प्रेजेंटेशन नहीं देखने वाले हैं इस topper की आंसर शीट से, बल्कि हम एनालाइज करने वाले हैं कि क्या मेंटेलिटी से टॉपर्स अपनी आंसर शीट को लिखते हैं, कैसे प्रेजेंट करते हैं और कैसे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं, कैसे देखो न्यूमेरिकल्स अटेम्प्ट करते हैं, कैसे टेबुलर फॉर्म में लिखते हैं, डायग्राम्स ड्रॉ करना है नहीं करना है, एग्जाम्पल्स कैसे लिखना है, बिल्कुल डिटेल में एनालाइज करेंगे इस आंसर शीट को। साइंस की एक एक चीज समझ जाएंगे कि कैसे तुम्हें अटेम्प्ट करना है जाकर एग्जाम हॉल में, कि वहां पर जब तुम बैठो तो बिल्कुल भी एक परसेंट भी ना फंसो। और नहीं फंसना है तो एक बहुत तगड़ा ऑफर है तुम्हारे लिए यार। अगर 28 तक में ये वीडियो देख रहे हो तो 22 से 28, फेब 22 से 28 तुम्हें ऑफर मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ पूरे साल भर का Subscription सिर्फ इलेवन ट्रिपल नाइन में, 10% और ऑफ चाहिए तो कोड यूज करोगे क्या, padhlegang। कोई भी कोड, कोई भी कोर्स है अनअकैडमी पे, उस पर अगर आपको 10% एक्स्ट्रा से ऑफ चाहिए तो padhlegang कोर्स पे कोड लगा देना। उसी तरह आरंभ बैच में मिल जाएगा 10% ऑफ पे और ब्रह्मास्त्र बैच क्लास नाइन्थ के लिए। चलो आओ बढ़ते हैं साइंस के आंसर शीट को डिटेल में एनालाइज करते हैं। सेक्शन ए ये तो हमने लिख दिया। अब सेक्शन ए यहां पर तुम्हें जो दिख रहा है बहुत सिंपल सा, पहले जो छोटे छोटे से क्वेश्चन होते हैं वो हैं एसआई यूनिट सिर्फ पूछा है, potential difference is volt and is honoured of Alessandro Volta, की इनके ऑनर में रखा गया नाम, और वोल्ट मीटर क्या होता है ये लिख दिया। अब इसके बाद इंपॉर्टेंट है कि ये एक दो, दो लाइन इस तरह से तुम्हें छोड़नी है। और यहाँ पे लाइन ड्रॉ क्यों नहीं की है cbse topper ने, ये बताओ, क्योंकि हम यहाँ पर topper की मेंटेलिटी भी समझ रहे हैं, इसलिए तुम्हें बता रहा हूं कि हर topper ये करता है कि दो लाइन छोड़ देता है, उसके बाद डायरेक्ट अपना सेकंड आंसर स्टार्ट कर देता है। ये नहीं कि पहले वो सजाने के चक्कर में स्केल उठाए, लाइन ड्रॉ करे, जिसमें वो अपना टाइम वेस्ट करे। तो पहले पूरा पेपर अटेम्प्ट करो दो दो लाइन छोड़कर, अगर एंड में टाइम मिलता है अपने revision के बाद, पहली प्रायोरिटी revision को, revision के बाद टाइम मिलेगा तब ऐसे लाइन ड्रॉ करना। फिर कोई भी क्वेश्चन अगर पॉइंट में लिख सकते हो तो ऐसे 1 2 3 पॉइंट में लिखना, और बुलेट पॉइंट्स मत बनाना, ऐसे एरो मत बनाना, तीन बुलेट पॉइंट्स बनाने की जरूरत नहीं है, हमेशा 1 2 3 ऐसे लिखना पॉइंट्स ताकि क्लियरली विजिबल रहे। देन आगे आओ, सेक्शन बी शुरू होता है यहां पर, और सेक्शन बी में तुम्हें दिख रहा होगा डायग्राम। ये डायग्राम जो बनाया गया है ये पूरा का पूरा डायग्राम किस पे है, पेंसिल से बनाया गया है, तो सिर्फ और सिर्फ पेंसिल यूज करना है। और क्या किसकी रिप्रेजेंटेशन है ये लिख देना है कि एंगल आई क्या है, एंगल आर क्या है। देन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई भी आंसर लिख रहा है उसमें अगर कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज लगती है, जैसे मैग्नेटिक फील्ड के बारे में प्रॉपर्टीज हैं, तो उस प्रॉपर्टीज में पूरा सेंटेंस एग्जामिनर पढ़ने जाएगा, ठीक है। इससे बढ़िया जो भी चीजें इंपॉर्टेंट है, जो भी कीवर्ड्स हैं, उसको तुम क्या करो, अंडरलाइन कर दो, ठीक है। जैसे two magnetic fields never, never को अंडरलाइन कर दिया, इंटरसेक्ट, तो बस नेवर इंटरसेक्ट पढ़ा एग्जामिनर ने, उसको हाईलाइट होकर पॉइंट दिख रहा है। फिर कंसेंट्रिक सर्कल वाला पॉइंट दिख रहा है हाईलाइट होके, इस तरह से हाईलाइट करना है। अब रिएक्शंस जहां जहां पे रहेंगी वहां क्या करना है, देखो ये रिएक्शन तो तुम्हें दिख रही है H two O water, electricity decomposition, और ये आयंस में टूट रहे हैं, ठीक है। तो अगर तुम होते तो जल्दी जल्दी में सिर्फ इतना लिख देते, ये ना मेंशन करते कि एच टू ओ मतलब वाटर, क्योंकि तो ऑब्वियस सी बात है, सबको पता है, लेकिन एग्जाम में मेंशन करना पड़ेगा। फिर एरो के ऊपर भी लगाना पड़ेगा कि इलेक्ट्रिकल डिकम्पोजिशन है, ये देखो लिखा है इलेक्ट्रिसिटी डिकम्पोजिशन, फिर हाइड्रोजन आयन और फिर हाइड्रोक्साइड आयंस। इस तरह से एक एक चीज रिप्रेजेंट करने की जरूरत है। यहां पर तुम आंसर में भी देख सकते हो, अगर स्टेटमेंट में एन ए ओ एच लिखा गया है तो ब्रैकेट में सोडियम हाइड्रोक्साइड भी लिखा गया है। चलो सेक्शन सी शुरू होता है यहाँ पर। सेक्शन सी में क्या है, यहां से हमें देखना है कि कैसे सॉल्व करने हैं न्यूमेरिकल्स। क्या कैसे सॉल्व करने हैं न्यूमेरिकल्स। तो न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने के लिए यार तुम चाहो तो यहाँ पर एक रफ डायग्राम ड्रॉ कर सकते हो या नहीं भी कर सकते हो, ये ऑप्शनल है। लेकिन क्या चीज़ कंपलसरी या ऑप्शनल नहीं है वो है ये कि क्या क्या चीज़ें तुम्हें दी गई है वो लिख लो बिल्कुल शॉर्ट फॉर्म में। जैसे कॉन्केव मिरर था तो कॉन्केव मिरर, फोकल, फिर एच वी यू एच, और जो निकालना है इसको तुमने ध्यान दे रहे हो यहाँ पर कि एक एक डाटा साइन कन्वेंशन के साथ लिखा गया है कि कैलकुलेशन में प्रॉब्लम ना हो। और जो भी फॉर्मूला यूज़ किया जाएगा, जैसे ये फॉर्मूला यूज़ किया गया है तो इसके ऐसे राइट साइड में लिख सकते हो एज पर मिरर फॉर्मूला, या ऊपर ही लिख दो और प्रेजेंटेबल लगेगा कि अकॉर्डिंग टू मिरर फॉर्मूला, फिर फॉर्मूला, और फिर उस फॉर्मूले में अपना डेटा रखो या डाटा रखो जिससे बहुत क्लियर लगे। फिर जो भी आंसर निकले उसको ऐसे एक बॉक्स में कर दो, और यहाँ देखो यहाँ पर भी according to linear magnification formula, और फॉर्मूला लिखेंगे पहले तब डाटा एंटर करेंगे और फिर आंसर को बॉक्स में कर देंगे। देखो ये बनाया डायग्राम और ये भी डायग्राम पेंसिल से ही बनाया गया है। आगे आओ, क्वेश्चन नंबर सेवन में एक डायग्राम दिख रहा है ना, ये डायग्राम में मैं तुम्हें ये दिखाना चाहता हूँ कि एक एक चीज़ हमें मेंशन करनी होती है। ये पूरी चीज़ जो लिखी हुई है ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्लॉकवाइज, फिर उसके बाद की छोटी सी छोटी चीज़ का भी हमें लेबलिंग करना ज़रूरी है जब भी डायग्राम ड्रॉ करेंगे। आगे Maxwell right hand thumb rule, अब इसको अगर पैराग्राफ में भी आंसर लिखा गया तो वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट चीज़ें ऐसे अंडरलाइन की गई है जो पेंसिल से करना और एंड में करना, शुरू में ही बैठ के स्केल लेकर अंडरलाइन मत करने लग जाना, टाइम वेस्ट मत करना। और जहां पर भी तुम डायग्राम इंक्लूड कर सकते हो, जैसे यहाँ पर पूछा नहीं था कि डायग्राम इंक्लूड करके एक्सप्लेन करो, सिर्फ इतना था कि explain Maxwell right hand thumb rule और कैसे यूज है, उसको अच्छे से दिखाने के लिए एक बहुत सिंपल सा डायग्राम रफली बना दिया गया है, कोई उसमें मेहनत का काम नहीं है, बस डायग्राम सिंपल हो, लेबल प्रॉपरली किया गया हो, ये ध्यान रखना है। फिर आगे बढ़ो तो आगे तुम्हें दिखेगी एक चीज़ कि जहां जहां पर थोड़ी बहुत गलतियां भी हो जा रही हैं, मान लो ये गलत हुआ, यहाँ पर काट दिया गया, तो काटने के बाद ये नहीं कि यहीं पर अगर तुम्हारा गलत हो गया है आंसर तो यहाँ से वापस घुसमुस घुसमुस शुरू कर दो, थोड़ा सा नीचे से शुरू कर दिया, उसी लाइन के नीचे से लाइन से, तो ये क्लियर लगने लग गया। ये बहुत छोटी सी चीज़ें, मुझे तो बताने की भी जरूरत नहीं होनी चाहिए, बस तुम्हें याद दिला रहा हूँ, पता तुम्हें भी है ये चीज़ें, बट तुम्हें याद दिला रहा हूँ कि एग्जाम से पहले अगर ये वीडियो देख रहे हो तो सच में तुम्हारे काफ़ी मार्क्स बचेंगे। जैसे टेबल में कई लोग क्या करेंगे, टेबल बना दी, पॉइंट वन लिखा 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 यहाँ पर, और पॉइंट वन इसका लिम्फ का अगर बड़ा है तो वो खिंच जाएगा यहाँ तक, तो अगर वो यहाँ तक खिंच जा रहा है तो इसके नीचे से शुरू करना पॉइंट टू, यानी कि पॉइंट्स पैरेलल होने चाहिए, वन वन सामने तो टू टू सामने। देखो थ्री थ्री सामने, फोर फोर सामने, पैरेलल पॉइंट्स होने चाहिए। और पॉइंट्स में एक चीज़ और देखो, यहाँ पे कहीं एग्जाम्पल को पॉइंट्स में नहीं काउंट किया गया। अगर एग्जाम्पल तुम्हें आता है किसी चीज़ का तो वो अलग से लिखना है, तीन पॉइंट चार पॉइंट में वो काउंट नहीं होगा एग्जाम्पल एज अ पॉइंट। फिर डायग्राम बनाने हैं, डायग्राम पेंसिल से ड्रॉ करना है। लेफ्ट मार्जिन के इधर आ सकते हो, लेकिन ये जो राइट मार्जिन है इसके राइट मत जाना, वरना काम रॉन्ग हो जाएगा। आगे आ जाओ, आगे जल्दी से तुम्हें और काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट बतानी है। जैसे एग्जाम्पल जब मेंशन करो तो लगना चाहिए टीचर को कि हाँ तुमने एग्जाम्पल दिया है, जैसे पूरा लिखा फूड चेन, अब उसके बाद एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल। मेंटेलिटी अगर देखो तो तुम्हें लगेगा कि पहले हमने देखा था कि राइट हैंड थंब रूल जब दिखाना था सिंपल सा, तो उसमें एक ऐसा थंब बना के डायग्राम बना दिया कि सिर्फ और सिर्फ सिंपल नहीं लिख रहे हैं, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर रहे हैं, डायग्राम बना दिया। यहाँ पर सिर्फ फूड चेन पूछा है तो सिर्फ डेफिनेशन ना देकर एक एग्जाम्पल दे दिया, बढ़िया तरीके से उसको रिप्रेजेंट कर दिया कि क्या रहता है एनर्जी का फ्लो। चलो आगे बढ़ो, ये भी देखो एक सिंपल सा डायग्राम मिल जाएगा, flow of energy in ecosystem. देखो एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट तुम्हें पूरे के पूरे पेपर में देखने मिल रही होगी कि बहुत ज़्यादा क्लियरिटी रखने की कोशिश की गई। अगर मान लो गलत हो रहा है, इसको एक लाइन से काटा गया, फिर उसके नीचे शुरू कर दिया गया। ये नहीं कि अगर एफ कट रहा है तो उसी के आगे एफ लिखा, फिर ये पूरा का पूरा लाइन गंदी लगने जाती है, तो इससे अच्छा नीचे से स्टार्ट कर दो, ठीक है। पूरा लिखो साइन कन्वेंशन के साथ, फिर जो फॉर्मूला यूज कर रहे हो वो लिखो, सॉल्व करो और ऐसे बॉक्स में उसको बंद कर दो। देन जैसे मैंने कहा था कि रफ डायग्राम बना सकते हो, तो वही इसी का ये रफ डायग्राम है, सर्किट डायग्राम। सर्किट डायग्राम भी बना सकते हो और रे डायग्राम भी बना सकते हो रफली, बिल्कुल रफली। देखो यहाँ पर भी केस वन केस टू करके क्वेश्चन में था तो वैसे ही सॉल्व भी किया गया है बिल्कुल सीक्वेंस में। फिर जो भी चीज़ इंपॉर्टेंट होती है वो अंडरलाइन किया गया है, ये तुम्हें पता है, तुम्हें दिख भी रहा है। और पूरे पेज का यूज़ किया गया है, कहीं भी कंजूसी नहीं की गई है लाइन छोड़ने में, और कहीं भी कंजूसी नहीं की गई है कम पॉइंट्स लिखने में या पास पास लिखने में। आराम से फुल पेज का यूज़ करना है। देन आगे आओ, तुम्हें मिलता है ये डायग्राम। अब डायग्राम छोटा बनाओ या बड़ा बनाओ, जैसे इसने बहुत बड़ा बना रखा है, लेबलिंग प्रॉपर की है, देख रहे हो लेबलिंग बहुत प्रॉपरली की है, कोई भी चीज़ छोड़ी नहीं है। लेबलिंग बहुत प्रॉपर रहेगी तभी डायग्राम क्लियर समझ में आएगा, फिर चाहे वो हाइड्रा वाला हो। स्टेजेस वाइज स्टेजेस किया गया है और स्टेजेस की लेबलिंग के साथ साथ स्टेजेस लिखा गया कि कौन से स्टेज में क्या हो रहा है, यानी कि एक्सप्लेनेशन बहुत जरूरी है, चाहे वो डायग्राम हो चाहे फिर कुछ और चीज़ हो। तो ये आंसर शीट देखकर आई होप तुम्हें काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। सारे पॉइंट्स अपने दिमाग में रख लो ताकि एग्जाम हॉल में टाइम वेस्ट ना हो, तुम्हें सब कुछ क्लैरिटी से पता रहे कि कैसे अटेम्प्ट करना है, क्या अटेम्प्ट करना है। कोई भी सेक्शन अटेम्प्ट कर सकते हो, बस क्लियरिटी के साथ अटेम्प्ट करना है। और नाइनटीन वन ए टू मतलब एक एक चीज़ का क्वेश्चन नंबर बहुत सही से मेंशन करना है। और क्या चीज़ करनी है, अरे नोटिफिकेशन इस चैनल की छेड़ दो यार, क्योंकि बहुत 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 तगड़ा कंटेंट आने वाला है एग्जाम टाइम में तो खासकर। तो जल्दी से नोटिफिकेशन छेड़ दे, ये वीडियो सब में बांट दे एंड देन जाना जा पढ़ ले।